दोस्तों केसर क, एकले की मात्रा को पता है एस पे है, के सौ है आपका यहाँ पे सौ, और फिर र जे पे है केसर।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल डिजिटल एजुकेशन और sumit मिश्रा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारा अभी इंग्लिश का टाइपिंग कोर्स क्रैश कोर्स खत्म हुआ है। जिन्होंने नहीं देखा वो देख सकते हैं जो इंग्लिश टाइपिंग में इंटरेस्टेड है। आज से हमारा hindi typing स्टार्ट होने जा रहा है। दोस्तों, आज से हम hindi typing स्टार्ट करने जा रहे हैं। hindi typing में हम krutidev स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये टाइपिंग क्लास आपको दस दिनों तक चलेगी, टेन क्लास होगी और उम्मीद करता हूँ आप सभी इन दसों क्लासों को अटेंड कीजिएगा। आइए सबसे पहले देख लेते हैं। सबसे पहले आप जानते होंगे, अगर जिन्होंने इंग्लिश मुझसे पढ़ी होगी टाइपिंग की, तो हम इस तरह से उंगली प्लेस करते थे, A S D F semi colon L K J, ठीक है, इस तरह से हम प्रैक्टिस। लेकिन अब hindi typing में क्या होती है कि हमको ए को छोड़ देना है। क्या करना है, ए को छोड़ के यहाँ से रखनी है एस डी एफ जी, ठीक है। उसके बाद इधर से इधर एक दो तीन चार, क्लियर। बीच में एच और जे को छोड़ देना है आपको, ठीक है। फिर से देख लो, एस डी एफ जी इधर से और इधर से फिर चार उंगली, ठीक है, एक दो तीन चार, क्लियर। एच और जे बीच में छूटा हुआ रहेगा, किसी को कोई दिक्कत यहाँ तक समझने में? एच और जे बीच में छूटा हुआ रहेगा, ठीक है। और अब मैं बता देता हूँ कौन सी उंगली कौन से वर्ड को डिनोट करती है, ठीक है। सबसे पहले आपको मैं बता दूँ, ये वाली जो उंगली है, ये ए, जिसको हम इसी उंगली से, इसी उंगली से एक नंबर उंगली से टाइप करेंगे, ठीक है। कभी इसको इस तरह से टाइप करना रहेगा, ठीक है। ये उंगली आपको रखिए अंग, जो बिंदु वाला होता है, आगे मैं बताऊंगा स्क्रीन पे, अंग होता है, ठीक है। एस ये होता है आपका एकले, ए की मात्रा होती है, ठीक है। ये आपका होता है डी पे होता है आपका क, एफ पे होता है आपकी छोटी एक मात्रा, जी पे होती है आपकी ह, ठीक है। यहाँ तक समझ लिया, इस साइड का फिर से समझ लो। ये होता है अंग, बिंदु वाला जो होता है अंग। एस पे होता है आपको एकले की मात्रा, ए की मात्रा, जैसे रमे रे र एकार, एकार लगाते हैं ना, वो मात्रा होती है एस पे। डी पे होती है आपका क, एफ पे होता है आपका छोटी ई की मात्रा, छोटी की मात्रा, और जी पे होता है ह, ठीक है, क्लियर। अब इस साइड से देख लीजिए, यहाँ पे, यहाँ पे होता है आपका तालव्य श आधा, उसके बाद आता है आपका है य, एल पे होता है आपका सौ, सर, सरहद, सरहद में जो सौ होता है वो, ठीक है, वो सौ होता है यहाँ पे, ठीक है, क्लियर। उसके बाद आपका के पे होता है आपका आ, आकार की मात्रा, जिसको होता है राम, रा लिखते हैं, र आकार, ये आकार की मात्रा होती है के पे। और यहाँ पे जो होती है जे पे, जे पे होती है आपकी रॉ की मात्रा, ठीक है। और एच पे होती है आपकी बड़ी की मात्रा, जो दीर्घिकार जिसको आप लोग बोलते होगे, दीर्घी है ना, रॉ दीर्घिकार रीता, रॉ दीर्घिकार वाला, तो उसको बड़ी की मात्रा बोलते हैं, क्लियर। सारे आपको पता चले होंगे। बहुत लोग ये सोचते होंगे कि आपको यहाँ पे ये सारे अंग अ क ख ये सब आपको दिया रहेगा, तो कुछ नहीं दिया रहेगा एग्जाम सेंटर पे, आपको इसी तरह इंग्लिश अल्फ़ाबेट वाला ही keyboard दिया जाएगा। तो आपको दिमाग में ये चीज़ याद कर लेना है कि आँख बंद करो, मैं बता देता हूँ किस तरह से याद करना है। आँख बंद कीजिए, इस तरह से आपकी फिंगर प्लेसिंग होगी। ये पैक करोगे तो आपको याद रहेगा अंग है, ठीक है। पहले देख लो किस तरह से, ये एक नंबर उंगली आपकी एकले है, रॉ एक आर एकले, ये आपकी रॉ है, ठीक है। ये आपका हो गया छोटी की मात्रा, ये जी पे हो गया ह, एच पे हो गया, और जी से ही चार नंबर से ही एच को भी दबाना है, और ये हो गया आपका छोटी की मात्रा। क्लियर? सॉरी, इसको नहीं दबाना है, जी तक रखना है, हाँ इसको दबाना है जी। जी के बाद क्या हो गया आपकी छोटी की मात्रा। क्लियर? छोटी की एफ पे है आपकी बड़ी की मात्रा, छोटी की मात्रा, जी पे है ह, एच पे है बड़ी की मात्रा, ठीक है। एच बड़ी की मात्रा अर्थात जो दीर्घिकार होता है। इस साइड आपको याद रखना है, इधर है आपका तलब श, इधर है आपका य, ये है आपका सौ, दंत सौ जिसको बोलते हैं, सरहद, सरहद लिखते हो ना, उसी वो सरहद। के है आपका आकार की मात्रा, जे है आपकी रॉ की मात्रा, ठीक है। क्लियर? यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत फिंगर प्लेसमेंट में? तो अब हम किस तरह से प्रैक्टिस करेंगे वो मैं आपको अभी स्क्रीन पे दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप फिंगर प्लेसमेंट यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह का फिंगर प्लेसमेंट आपको एस डी एफ जी इस साइड से एक दो तीन चार बीच में दो आपको छोड़ देना। अब आइए मैं आपको तो पहला है आपका एस से ही ए पे दबाओगे, क्या है अंग, ठीक है, बिंदु वाला। उसके बाद है आपका एकले की मात्रा, उसके बाद है डी पे है आपका क, एफ पे है आपका छोटी की मात्रा, जी पे है आपका ह, एच पे है, इसी से एच पे भी आपको प्रैक्टिस है, एच पे है बड़ी की मात्रा, स्पेस दे देना है आपको। इस साइड से यहाँ पे है आपका तलब श, य, य सरहद वाला स, आकार की मात्रा और र, ये आपका इस तरह से चलता रहेगा। फिर आपको इंटर करना है, फिर इस तरह से आपको एक ले क ह, सॉरी एक छोटी की मात्रा ह और बड़ी की मात्रा स्पेस तलब स य स आकार की मात्रा र स्पेस, इसी तरह से कंटिन्यू आपको दो दो घंटे डेली दो तीन दिन तक आपको प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि ये होम रो है। बहुत
दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, टारगेट है हंड्रेड लाइक्स का, जरूर पूरा करें इस टारगेट को।
बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कम से कम दो तीन दिन तक आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। अब मैं आपको, जब आपको इसकी प्रैक्टिस हो जाए, लग कम से कम दो घंटे तक डेली आपको दो घंटे प्रैक्टिस करनी है। जब इसकी प्रैक्टिस हो जाए तो मैं आपको कुछ शब्द बता देता हूँ जो आपको प्रैक्टिस करनी है। जैसे पहला आपका शब्द यहाँ पे देख सकते हो कि कार लिखना है आपको, क्या लिखना है, मान लीजिए कार। कार के लिए सबसे पहले क, आकार की मात्रा और र, कार हो गया। फिर स्पेस, उसके बाद आपको लिखना है मान लीजिए कायर, तो क लिख दीजिए, क आकार की मात्रा, आकार की मात्रा य और फिर र, कायर। उसके बाद है आपका जैसा केसर, क्या है आपका दोस्तों केसर, क एकले की मात्रा को पता है एस पे है, के सौ है आपका यहाँ पे सौ और फिर र जे पे है केसर। किराया, मान लीजिए आपको लिखना है क्या किराया, तो किराया लिखने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो छोटी की मात्रा थी, ठीक है, उसको पहले आपको टाइप कर देना है कि छोटी की मात्रा की राया, फिर र किस पे है जे पे, आकार की मात्रा किस पे है के पे, आ या फिर या किराया। क्लियर? उसके बाद लिखना है आपको सरकार, तो सौ किस पे है? एल पे, सौ, र, क, आकार और फिर से र, सरकार, ठीक है। इसी तरह से जो भी शब्द होंगे दोस्तों, आपके छोटे भाई बहन होंगे, उनके पास छोटी किताबें होंगी क्लास वन टू की, तो इस तरह के बहुत से शब्द आपके बनते होंगे, तो इन शब्दों को आपको प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है। जो ये होम रो में जितने भी शब्द हैं उनको आपको खुद से बना के आपको इस तरह से प्रैक्टिस करना है। क्लियर? मैंने बता दिया कि क हर्षिकार, हर्षिकार आप दीर्घिकार भी मैं थोड़ा आपको मैं दिखा देता हूँ। मान लीजिए आपको र दीर्घिकार लिखना है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये बड़ी की मात्रा आपको लिखनी है। क्या लिखनी है आपको? बड़ी की मात्रा दे दिया, नहीं सॉरी, पहले आपको लिख लेना है र, र और फिर बड़ी की मात्रा दोगे, ठीक है। क्लियर? रीता लिखने के लिए क्या करना है, पहले र लिख लो जो शब्द है वो, और उसके बाद बड़ी की मात्रा री, ठीक है। क्लियर? ये दीर्घिकार का था। और जब हर्षिकार में लिखना रहे तो पहले ही हर्षिकार डाल देना। हर्षिकार कहाँ पे आपका? यहाँ पे है, सॉरी एफ पे है हर्षी, और फिर आपको दे देना है र। तो ये हर्षिकार चाहे कोई भी वर्ण क्यों ना हो, मान लीजिए आपको लिखना है सी, तो सौ एल पे है सौ, और हर्षी आपको देना है, दीर्घी हर्षी आपको देना है, तो सौ और दीर्घी आपको देना है, तो दीर्घी के लिए सौ दीर्घी, ठीक है। जब दीर्घी देना रहे तो पहले ही वर्ण आप लिख लीजिए और जो भी हो, और जो हर्षिकार आपको देना रहे, छोटी की मात्रा देना रहे तो पहले आप हर्षी की मात्रा डाल दीजिए, उसके बाद सौ लिखिए। क्लियर? यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो दोस्तों इस तरह से आप पहले आप आज का लेसन वन है तो ये लेसन आप प्रैक्टिस कर लोगे सारे लोग। प्रैक्टिस करने के बाद अगले लेसन का आपको पढ़ाया जाएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करें, और अगर बेल आइकन को निशान को अब तक नहीं दबाया तो बेल आइकन को निशान को जरूर दबाएं। आज हमारा क्लास वन है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel digital education sumit Mishra में। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि मैंने hindi typing class course start किया था, जिसमें क्लास वन अभी तक हो चुकी है और ये हमारा क्लास टू है दोस्तों, ठीक है। आज हम प्रैक्टिस करने जा रहे हैं दोस्तों, मिडिल रो की ही प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, जो होम रो हम जिसको कहते हैं। फिंगर प्लेसमेंट फिर से मैं आप सभी को याद करा देता हूँ, एस टी एफ जी पे रहता है और इस साइड से यहाँ से रहता है एक दो तीन चार, बीच में एच और जे ये कीज आपको छुटे हुए रहते हैं, ठीक है। अब आपको मैं बताऊंगा कि शिफ्ट के साथ हम होम रो को किस तरह से यूज करते हैं, ठीक है, शिफ्ट के साथ, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखोगे शिफ्ट के साथ, तो सबसे पहले हम दबाएंगे ए। शिफ्ट के साथ ए दबाओगे तो आपका आ जाएगा आकार की मात्रा, देख सकते हो आ गया आकार की मात्रा, ठीक है। फिर शिफ्ट के साथ हम एस दबाएंगे तो आ जाएगा आई की मात्रा, देख सकते हैं आई की मात्रा। फिर स्पेस, फिर शिफ्ट दबा के हम डी दबाएंगे तो हमारा आ जाएगा आधा क, हमारा आ गया क्या? आधा को देख सकते हैं आप स्क्रीन पे आधा को आ चुका है। अगर वैसे दोगे बिना शिफ्ट के डी दबाओगे तो पूरा को आता है, ठीक है। तो मैं अभी शिफ्ट के साथ होमरो आप सभी को बता रहा हूँ, ठीक है। फिर स्पेस दे दोगे, फिर शिफ्ट के साथ आपको एफ दबाओगे, एफ दबाओगे तो आ जाएगा आपको आधा थ, ठीक है, क्लियर। फिर शिफ्ट के साथ आप जी दबाओगे तो ये पता नहीं क्या है, ये मुझे भी नहीं कभी पता चला कि यह क्या है, स्पेस, ठीक है। अब अब इसी के साथ एच भी हम दबाते हैं, आपको पता होगा, तो एच दबाएंगे शिफ्ट के साथ तो क्या हो जाएगा हमारा, स्र हो जाएगा, एच के साथ स्र हो जाएगा हमारा, सॉरी इसके साथ एच दबाओगे तो आ जाएगा आपका आधा भ, क्या आ जाएगा दोस्तों, आधा भ, ठीक है। अब इस साइड का हमारा क्लियर हो चुका है, इस साइड का आपको पता है जब इस साइड के कीज को दबाते हैं तो हम राइट लेफ्ट साइड के शिफ्ट को प्रेस करते हैं, ठीक है। अब इधर साइड का हमारा शिफ्ट रखना है, इधर साइड का शिफ्ट रखेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा अभी, अब देख लेते हैं। शिफ्ट दबाओगे इधर से एच तक हमारा क्लियर है, जे दबाओगे स्पेस शिफ्ट दबा के जे, क्या आ गया आपको, स्रो आ गया, ठीक है। देख सकते हो एच शिफ्ट के साथ, मैंने लेफ्ट, अगर राइट हैंड के कीज को प्रेस करना है तो लेफ्ट हैंड का शिफ्ट हम यूज करते हैं, ठीक है, क्लियर, किसी को कोई दिक्कत नहीं। तो जे हमने दबाया क्या आ गया, स्रो आ गया। जो जे हमने दबाया तो क्या आ गया, शिफ्ट के साथ स्रो आ गया, क्लियर। अब आते हैं के दबाएंगे शिफ्ट के साथ, अगर के दबाते हैं तो आ गया हमारा ज्ञ, ठीक है, क्लियर। फिर स्पेस शिफ्ट के साथ आप दबाओगे एल तो क्या आ जाएगा, आधा सौ। फिर स्पेस, फिर शिफ्ट के साथ हम ये कीज दबाएंगे तो क्या आ जाएगा, रू, रूप वाला रू, ठीक है। फिर स्पेस दोगे शिफ्ट के साथ, ये लास्ट वाला की दबाओगे इंटर के बगल वाला, तो हमारा क्या आ जाएगा, आधा सौ षटकोण वाला, ठीक सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये थी शिफ्ट के साथ आज के लेसन में मैं आपको किस तरह से प्रैक्टिस करनी है, जो इस तरह से आप यहाँ पे प्रैक्टिस कर पाओगे, ठीक है। जैसे आपको यहाँ पे लिखना रहेगा, मान लीजिए इस तरह से आपको प्रैक्टिस करनी है, जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन पे। तो ये आज का आपका लेसन है, इस तरह से शिफ्ट के साथ आपको इसको प्रैक्टिस करना रहेगा, ठीक है। कल मैं आपको कुछ शब्द भी दूंगा और अगले लेसन की तरफ भी आपको बताऊंगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, और ऐसे ही डेली दो बजे वीडियोस आएंगी, आप जरूर वीडियोस देखिएगा। और इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel digital education by sumit Mishra. दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारा hindi typing का कोर्स चल रहा है, जिसमें हमने दो क्लासेस कर लिया और आज हमारा तीसरा क्लास है। दोस्तों एक बार हम रिवाइज कर लेते हैं पिछले क्लास का, जिससे संबंधित मैं कुछ आप सभी को शब्द दे देने जा रहा हूँ। सबसे पहले फिंगर प्लेसमेंट देख लेते हैं, एस डी एफ जी, उसके बाद इधर से ये हमारा एपोस्ट्रॉफी है, सेमी कॉलन एल के बस, ठीक है। एच और जे बीच में छुटा हुआ रहता है, ये हमारा फिंगर प्लेसमेंट होता है, क्लियर। यहाँ पे स्पेस हमारा आता है। तो हम इसलिए इसके इससे पहले क्लास में हम देखे थे कुछ शब्द शिफ्ट के साथ जो शब्द बनते थे, अक्षर बनते थे, वो आज हम देख लेते हैं। चलिए देख लेते हैं। ए से बनता था हमारा पूर्ण विराम स्पेस, एस से बनता था हमारा ऐकार की मात्रा स्पेस, डी से बनता था हमारा आधा क स्पेस, एफ से बनता था हमारा आधा थ स्पेस, जे से जी से बनता था हमारा लॉ टाइप का कुछ है ये स्पेस, उसके बाद एच से हमारा, इसी से हम एच भी टाइप करते हैं, एच से हमारा बनता था आधा भ, ठीक है, स्पेस, क्लियर। अभी इस हाथ, इस हाथ का शिफ्ट का काम हो गया, क्योंकि इधर का हमको टाइप करना है तो इधर का शिफ्ट यूज करते हैं, ठीक है। शिफ्ट का यूज किया हमने, इस साइड से एपोस्ट्रॉफी से क्या था हमारा आधा सौ स्पेस, फिर सेमी कॉलन से हमारा क्या था रू था हमारा स्पेस, फिर हमारा एल पे क्या था आधा सौ स्पेस, ज्ञ पे था, के पे था ज्ञ स्पेस, और जे पे था हमारा स्र स्पेस। ये हमारा पिछले क्लास में हमने ये देखा था कि शिफ्ट के साथ, अब इनके साथ हम शब्द किस तरह से बनाएंगे ये मैं आप सभी को बताने जा रहा हूँ, ठीक है। इनके साथ हम किस तरह का शब्द अभी मैं बनाने जा रहा हूँ, जैसे इसका शब्द किस तरह से बनेंगे, जैसे मान लीजिए आपको स्याही लिखना है, ठीक है। क्या लिखना है दोस्तों, आपको स्याही लिखना है। स्याही लिखने के लिए आपको आधा सौ पहले चाहिए। आधा सौ आपको आप कहाँ मिलेगा देख सकते हैं, आधा सौ आपको मिलेगा एल पे, शिफ्ट के साथ आधा सौ हो गया, ठीक है। यहाँ पे हमारा या, या ये हमारा आकार की मात्रा ह और दीर्घिकार, दीर्घिकार स्याही बन गया, क्लियर। देखा हमने किस तरह से शिफ्ट वाला आधा वाला उपयोग किया। आगे चलिए देखते हैं अगला शब्द शिष्य। मान लीजिए हमको लिखना है शिष्य, तो शिष्य के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले कोई भी हर्षिकार वाला लिखते हैं तो पहले हर्षिकार देते हैं, फिर सौ दे देते हैं, ठीक है, ये हमारा शिष्य। फिर आधा सौ टाइप करने के लिए वो क्या करना पड़ेगा, शिफ्ट का उपयोग करना पड़ेगा। शिफ्ट के साथ ये दबाएंगे आधा सौ आ जाएगा, और ये हमारा है य, यहाँ पे सेमी कॉलन पे हमारा य होता है, ठीक है, शिष्य, ठीक है। अब आगे चलते हैं अगले शब्द पे। अगला शब्द है हमारा भयंकर। भयंकर हमारा अगला शब्द है। एच पे होता है आधा भ, एच पे होता है आधा भ, जिसको हम अब पूरा कर रहे हैं, ठीक है, भ य, ए पे होता है बिंदु, क और जे पे होता है हमारा र, भयंकर, ठीक है। तो इस तरह के दोस्तों जितने भी शब्द हैं, आप छोटी, आपके छोटे भाई बहन होंगे या छोटी बुक की जो भी क्लास होगी, आप देखे होंगे कि वन टू थ्री फोर की क्लास में इस तरह के बहुत सारे शब्द होते हैं जिनको आप प्रैक्टिस कर लेना है, ठीक है। तो इस तरह के शब्दों को आप प्रैक्टिस कर सकते हो। अब हम आगे आएंगे। आज, आज की क्लास में मैं आप सभी को बताऊंगा कि आपको अपर, ये जो अपर रो होता है हमारा Q W E R T Y U I O P, small bracket middle bracket है और मिडिल ब्रैकेट क्लोज है और इसमें बिग ब्रैकेट भी है, ठीक है। इसको किस तरह से आपको लिखना है, ठीक है, टाइप करना है। तो सबसे पहले फिंगर प्लेसमेंट वही रहेगा हमारा एस डी एफ जी पे, इस तरफ से एपोस्ट्रॉफी सेमीकॉलन एल के जे पे, एल के पे, बस जे और एच खाली छूटे रहेंगे, क्लियर। अब आते हैं यहाँ पे क्यू से सबसे पहले हम डालेंगे, क्यू से हमारा आता है हर्षु, क्लियर, स्पेस, फिर इसी से डब्लू हमको टाइप करना है, डब्लू दुर्हुकार होता है। फिर डी नंबर तीन, दो नंबर उंगली से हमारा ई हो जाएगा, म होता है। उसके बाद एफ से आर तो होता है स्पेस, जी के ऊपर टी, इसी से हमको टी टाइप करना है, टी। एफ से हमको क्या टाइप करना है, एफ टी, टी जो होता है, और जी से क्या टाइप करना है आपको, वाई टाइप करना है, लॉ होता है। क्लियर। फिर से देख लीजिए, क्यू इससे, इस एक उंगली से दो करना है आपको, क्यू और डब्लू। क्लियर। क्यू और डब्लू पे क्या है, हर्षु और दुर्घु, ठीक है। फिर आपको डी से करना है म, त, ल और ज, म त जल, मत जल। जी से आपका दो फिंगर टाइप होगा, टी भी टाइप होगा और वाई भी टाइप, यानी जल भी, ज भी टाइप होगा, ल भी टाइप होगा। क्लियर। मत जल। फिर से एक बार क्लियर आप लोग बताता हूँ। हर्षु दुर्घु, डब्लू से ही स्पेस नहीं दिया, दुर्घु स्पेस, इससे ई म त ज ज सॉरी अब यार क्या हो गया, म त ज और ल वाई पे। क्लियर। इस साइड का हमारा इस साइड क्लियर हो गया, ठीक है। अब इस साइड से आओगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे हमारा क्या है आपको, यहाँ पे से आप स्टार्ट अभी हम कर रहे हैं। यहाँ पे हमारा कॉमा, मिडिल ब्रैकेट क्लोज्ड पे क्या है आपका comma, middle bracket open, middle bracket open पे क्या है आपका मिडिल ब्रैकेट ओपन, ख, ख है, क्या है आपका ख, ख और वह संयुक्त है, ठीक है, स्पेस। उसके बाद आपका पी है, पी पे आपका कहाँ तक हो गया ख, पी पे आपका है च स्पेस, एल से ही ओ प्रेस करेंगे, ओ पे है आपका व स्पेस, आई पे है आपका प स्पेस, और इसी से you type करेंगे, यहाँ पे आपका क्या है नौ। क्लियर हो गया। यहाँ पे क्या था कॉमा, उसके बाद इसी से हमको ख भी टाइप करना था, ख, उसके बाद इससे आपका हो गया व प च व प और नौ। क्लियर। तो ये थे आपके आज की क्लास में जिसको आपको इसको प्रैक्टिस करना है। फिर इंटर दबा देना है, फिर इंटर के साथ इसी तरह आपको कंटिन्यू प्रैक्टिस करने हैं। हर्षु दुर्घो दुर्घो म त ज सॉरी ज ल मत जल स्पेस। फिर इस साइड से आपको इस प्रैक्टिस करनी है कॉमा ख ख, च, व, प, न, ठीक है। इस तरह से इंटर डाल डाल के कम से कम आपको एक घंटे तक प्रैक्टिस करनी है, आपकी इसकी प्रैक्टिस हो जाएगी। और अगले क्लास में मैं इसकी वर्डिंग्स भी आपको दे दूंगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, अगर यहाँ तक आप सीख चुके हैं या अपर रो आप सीख चुके हैं, होम रो मैंने आपको सिखा दिया शिफ्ट के साथ, कल मैं आपको इसके साथ कुछ वर्ड्स भी बताऊँगा और शिफ्ट के साथ किस तरह से यूज करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तब तक इसको प्रैक्टिस कीजिए, कम से कम एक घंटे प्रैक्टिस कीजिए इसको कंटिन्यू इंटर डाल डाल के, ठीक है। तो इस तरह से आपका प्रैक्टिस हो जाएगा और आप इसको बना भी पाओगे आसानी से, ठीक है। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel digital education by sumit Prashant. दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं अभी हमारा टाइपिंग क्लास चल रहा है हिंदी का। आज हमारा क्लास फोर है दोस्तों। आज क्लास फोर में आप सभी को अपर रो बताने जा रहा हूँ। अपर रो में शिफ्ट के साथ किस तरह से अपर रो का उपयोग करेंगे हम, ठीक है। शिफ्ट के साथ ऊपर रो का हम किस तरह से उपयोग करेंगे अपर रो का, वो मैं आपको बताऊंगा। और जो हमने पिछली क्लास में देखा था, जो हमने कुछ शब्द पढ़े हुए थे, पहले तो फिंगर प्लेसमेंट I D F G इस साइड से, पहले तो जो शब्द हमने पढ़े थे जैसे हर्षुकार अक्षर, फिर दुर्हुकार इसी से, उसके बाद म, त, ज, ल, क्लियर इस साइड से। इस साइड से हमने देखा था, फिर इस साइड का शिफ्ट यू, सॉरी शिफ्ट का अभी नहीं यूज करना है। इस साइड से हमारा था कॉमा, ख, उसके बाद था आपका च, व, प और न। ये था हमारा ऊपर अपर रो का हमारा, ठीक है, ये अपर रो का था, ठीक है। अब इससे हम कुछ शब्द मैं आप सभी को, इससे मैं आप कुछ शब्द आप सभी को बना के दिखा देता हूँ। जैसे आपको मान लीजिए लिखना होगा नाव, क्या लिखना है आपको, नाव। तो नौ कहाँ पे हमारा, यू पे है नौ, ठीक है, नौ आकार और व, नाव। देख लिया आपने क्या बन गया, नाव बन गया, स्पेस। उसी तरह जैसे हमको लिखना रहेगा मान लीजिए जल, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी हमारा क्या है, यहाँ पे जल है, टी पे ज है और वाई पे ल है, जल हो गया, ठीक है। उसके बाद जैसे आप ही हमारा एक और शब्द जैसे में हम बनाते हैं माल, तो मौ हमारा कहाँ पे है सबसे पहले तो वो हम देख लेंगे, मौ है हमारा ई पे, मौ आकार और ल, माल। उसी तरह जितने भी शब्द हैं इस तरह के आप सारे बना सकते हो। जैसे मुख है, मान लीजिए मुख है, ठीक है, मौ हमारा है ई पे, मौ, हर्षुकार है हमारा यहाँ पे, मुँह और ख, ख आपको पता है कहाँ पे है, ख यहाँ पे है, ख मुख और आकार मुख हो गया, ठीक है। तो इस तरह के शब्द हम बहुत सारे ऐसे शब्द हैं, आप छोटे बुक्स निकालोगे बच्चे वाले वन टू क्लास में इस तरह के बहुत सारे शब्द मिलेंगे जो आप इस तरह से नरेट करके आप इन शब्दों को बना सकते हो। दोस्तों आइए सबसे पहले हम जो आज की हमारी क्लास है कि शिफ्ट के साथ अपर रो को, शिफ्ट के साथ अपर रो को किस तरह से यूज करना है, ठीक है। तो ये अब हम किस तरह से करेंगे शिफ्ट के साथ अपर रो को, वो आप सभी को मैं इस वीडियो में आप सभी को बताने जा रहा हूँ।
तो आप बने रहिए वीडियो में और मैं आप सभी को बताता हूँ कि किस तरह से ये अभी मैं इसका तो आगे अभी हम देख रहे हैं यहाँ पे हम शिफ्ट के साथ किस तरह से अपर रो का हम उपयोग करेंगे, ठीक है। जैसे आप इस लेफ्ट हैंड के बटन्स को दबाना है तो राइट हैंड के शिफ्ट का उपयोग करोगे तो यहाँ पे लेफ्ट हैंड का मैंने शिफ्ट लिया। क्यू पे होता है आपका फ स्पेस, फिर शिफ्ट डब्लू पे होता है आपका, डब्लू पे होता है आपका मात्रा स्पेस, फिर बाकी जो जैसे है वैसे ही रहेंगे, सिर्फ आधा आधा। ई पे जैसे म होता था पूरा तो यहाँ आधा म हो जाएगा स्पेस, आर पे जैसे होता था आधा तो, तो आधा तो हो गया, और जी पे होता था आपका जौ, म तो जौ, और वाई पे होता था ल, तो आधा ल होगा, ठीक है। क्लियर यहाँ तक, फ म तो ज स्पेस। फिर आप राइट हैंड के किस का बटन्स दबाने हैं हमको तो इधर का उपयोग करेंगे, ठीक है। तो हम पहले उंगली बैठा लेते हैं यहाँ पे, फिक्सिंग मार, यहाँ पे हो जाएगा आपका अक्ष मिडिल ब्रैकेट ऑन पे, पी पे हो जाएगा आपका आधा चौ स्पेस, ओ पे हो जाएगा आधा व स्पेस, आई पे हो जाएगा आपका आधा प स्पेस, और यू पे हो जाएगा आपका आधा नौ स्पेस। क्लियर है, ये हमारा शिफ्ट के साथ है। फिर इंटर दबा देंगे, इंटर के साथ फिर उस तरह से हम दिखाता हूँ। फिर से मैं शिफ्ट दबा के क्यू, यहाँ पे आ जाएगा फ स्पेस, फिर आ जाएगा मात्रा स्पेस, आधा म स्पेस, आधा त स्पेस, आधा ज स्पेस, आधा ल, फिर स्पेस। फिर इस साइड के शिफ्ट और लेफ्ट हैंड का शिफ्ट का उपयोग करेंगे, यहाँ पे आ जाएगा आपका अक्ष, आधा अक्ष, उसके बाद आ जाएगा आपका च, फिर आ जाएगा ओ पे व, फिर आ जाएगा आपको पी पे प, उसके बाद आ जाएगा यू पे आपका नौ। तो इस तरह से आपको एक घंटे प्रैक्टिस करनी है शिफ्ट के साथ। उसके बाद मैं अगले लेसन में क्लास फाइव में आप सभी को इन सभी का आ, कुछ वर्ड्स दूंगा, जिसके बाद आप सभी प्रैक्टिस कर, जिसके बाद आपका होम रो और अपर रो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं कुछ आपको वाक्य दूंगा जो बनाओगे आपका, उसके बाद आपका home row upper row clear हो जाएगा। फिर आपका बॉटम रो की मैं प्रैक्टिस प्रैक्टिस करवाऊंगा आप लोग। दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लग रही होगी और ये कोर्स भी अच्छा लग रहा होगा। अगर कुछ कहना है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताया कीजिए, अच्छा लगा बुरा लगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel digital education by sumit Mishra. दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी हमारा टेन डेज़ का हिंदी क्लास कोर्स चल रहा है टाइपिंग का दोस्तों, जिसमें हमने अभी दो चार क्लासेस कर ली हैं, आज आपका फिफ्थ क्लास है दोस्तों, जिसमें हमने ये हो, होम रो पढ़ा और हमने अपर रो पढ़ लिए हैं, ठीक है। आज हमारा बॉटम रो है। जिन किसी भाई ने या बहन ने पिछली वीडियोस नहीं देखी होंगी चार क्लास की, वो जरूर देख लें, तभी आपको आगे समझ में आएगा। चलिए आप आगे देखते हैं। आज हमारा प्रैक्टिस है दोस्तों बॉटम रो का। बॉटम रो में हम किस प्रकार से प्रैक्टिस करते हैं देखिए, सबसे पहले तो finger placement S D F G इधर साइड से एपोस्ट्रॉफी सेमीकोलन एल के, ये हमारा फिंगर प्लेसमेंट होता है। सबसे पहले हम इस तरह से आज ट्रांजिशन होंगे, एस के जेड पे आएगी छोटी उंगली, डी वाला एक्स पे, एफ सी पे, जी बी पे और जी से ही बी पे ही, ठीक है, क्लियर। आइए देखते हैं हम कौन कौन से शब्द यहाँ पे आप बना सकते हैं, ठीक है।
तो आज बॉटम रो का पहला क्लास है जिसमें हम देखेंगे एस को जब हम जेड पे ले जाएंगे, छोटी उंगली को जेड पे, ठीक है, तो क्या बन गया हमारा रॉ। ये कौन सा रॉ है मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे आप लिखोगे प, उसमें आपको लगाना होगा रॉ, तो देख सकते हैं ये प्र, ये वाला है, प्रहलाद वाला है, ठीक है। तो ये आपका पहला था रॉ। डी से हम ले जाएंगे एक्स पे, एक्स से क्या बनेगा आपका ग, स्पेस, एफ आएगा सी पे, एफ किस पे आएगा दोस्तों, सी पे आएगा इस तरह से, तो बन गया ब। जी आएगा बी पे तो बन जाएगा अ, स्पेस, और इसी जी को हम बी पे, इस जी से दो फिंगर्स हमको जो, आ, दो अक्षर टाइप करने हैं बी और बी, ठीक है, तो बी पे लाओगे तो ये बन जाएगा आपकी छोटी ई। क्लियर है इस तरफ। S D F G S के नीचे हो गया आपका रॉ की, डी एक्स पे हो गया ब, एफ सी पे हो गया आपका अ, जी भी पे हो गया आपका ई। क्लियर, सॉरी बी पे हो गया आपका ई, जेड पे था, फिर से देख लो एक बार, फिर से आपका क्लियर कर देता हूँ मैं। एस, एस को एक्स पे लाएंगे तो बन गया आपका रॉ स्पेस, डी को एक्स पे लाओगे तो बन गया आपका ग स्पेस, एफ को सी पे लाओगे तो बन गया आपका ब स्पेस, जी को बी पे लाओगे तो बन गया आपका अ, और जी को बी पे लाओगे तो बन गया आपका ई। क्लियर। अब इस साइड से देख लेते हैं, स्लैश पे लाना है आपको, यहाँ देख सकते हैं स्लैश है, छोटी उंगली हमारी जो एक नंबर उंगली है, छोटी उंगली, वो आएगी आपकी स्लैश पे, तो बन जाएगा आपका आधा ध। क्लियर, स्पेस। फिर ये दो, दो नंबर उंगली है, ये, ये वाली उंगली, दो नंबर उंगली जो, जो अभी को सेमी कॉलन पे है वो आ जाएगी आपकी डॉट पे, तो इससे आपका बन जाएगा आधा नौ, ठीक है। और उसके बाद एल पे हमारी तीसरी उंगली रहती है, एल पे वो आएगी आपकी कॉमा पे, कॉमा पे बन जाएगा आपका ए, स्पेस छोटी ए है। उसके बाद के पे दो है, जिस तरह से हमने जी पे दो कीज प्रेस किए थे बी और बी, उसी तरह के पे दो बच गए हैं इधर, तो ये हम प्रेस करेंगे। के पे है आपका एम, एम से बनता है आपकी ऊ, छोटी ऊ की मात्रा स्पेस, और के से ही एन पे बनेगा आपकी द, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया आपका। इसी तरह आपको इसको प्रैक्टिस करना है। ये आज डे इसका प्रैक्टिस आपको दो घंटे करनी है। मान लीजिए आपने इस तरह से लिख लिया, ठीक है, इसको क्या करना है आपको फिर इंटर दे देना है, फिर इस तरह से आपको लिखना है, ये इस तरह से आपको ग ग ब ब ए अ ई स्पेस, फिर इस तरफ से ध स्पेस न स्पेस उ ए ध न ए, उसके बाद आएगा आपका उ, उसके बाद द। इस तरह से आपको इंटर मार मार के कम से कम दो तीन घंटे तक इसकी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है दोस्तों। ये प्रैक्टिस कर लेने के बाद आप, आपका जो बॉटम रो है वो आपका क्लियर हो जाएगा। उसके बाद आप बहुत से शब्द प्रैक्टिस कर सकते हो। जैसे मैं कुछ आपको शब्द बताता हूँ, जैसे यहाँ पे मैं कुछ शब्द आपको लिख के दिखाता हूँ। जैसे आपको लिखना रहेगा अब, तो अ कहाँ पे है सबसे पहले आप ध्यान दोगे, अ आपका है भी पे, तो यहाँ पे भी टाइप कर दोगे, किससे, जी से टाइप करना है, ये उंगली छोड़ कर रखनी है, जी से आपका भी टाइप हो जाएगा अ, और आपको फिर लिखना है ब, तो ब कहाँ पे आपका दोस्तों सी पे है। अब क्या बन गया, अब आपको लिखना है आग, तो अ फिर से कहाँ पे था दोस्तों, अ, अ आपका है भी पे, तो फिर से भी अ आकार की मात्रा यहाँ पे होती है आ, और ग कहाँ पे है आपका दोस्तों एक्स पे, डी एक्स, तो क्या बन गया आपका आग। आपको लिखना है दाग, द कहाँ पे देखेंगे, द है आपका एन पे, तो द हो गया आपका इस सेट, तो एन द आकार, द आकार और ग, ग कितना नंबर पे था दोस्तों अभी हमने देखा था, ग है आपका एक्स पे, ग दाग। इस तरह के बहुत सारे शब्द, जैसे आपको लिखना होगा घर, सॉरी आपको लिखना होगा मान लीजिए धागा, तो यहाँ पे आपको पता है कि यहाँ पे है ध, उसको पूरा कर देंगे ध, फिर आकार और ग आपका पता है यहाँ, फिर आकार धागा। इस तरह से बहुत सारे शब्द हैं जो आप प्रैक्टिस कर सकते हो दोस्तों। तो चूंकि आज हमने होम बॉटम रो की प्रैक्टिस कर ली है, तो लगभग हमारा हिंदी का कॉन्सेप्ट अब खत्म ही होता जा रहा है। और इस तरह के जितने शब्द हैं आप किताबों से प्रैक्टिस कर सकते हो जो इस ड्रॉप की हो, और जो मैंने शब्द लिखे हैं इनकी भी प्रैक्टिस आप करो। दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, क्योंकि एक लाइक से आपका मोटिवेशन मुझे मिलता है। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना, पिछली वीडियो जरूर देखें अगर आपने अभी तक नहीं देखी हो तो। थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।